मंगलवार को भी भीलवाड़ा घनी धुंध की गिरफ्त में कैद रहा। धुंध के साथ ही सर्दी के सितम से लोग पिछले सप्ताह से जकड़े हुए हैं। घर से बाहर निकलना दुश्वार हो गया है। मंगलवार अल सुबह छाई धुंध के कारण कुछ कदम दूर भी दिखाई नहीं दे रहा था। वाहन रेंगते हुए चल रहे थे, जबकि घरों से बाहर निकले लोग अलाव जलाकर सर्दी से बचाव करते नजर आए। हालत यह है कि कड़ाके की ठंड के कारण लोग घरों में ही कैद रहने को मजबूर हो रहे हैं। वहीं शहर के बालाजी मार्केट, सूचना केंद्र चौराया, गोलप्याऊ चौराया, सदर बाजार, स्टेशन चौराया सहित मुख्य बाजारों में भी सर्दी व कोहरे की वजह से 10 बजे तक भी बाजारों में चहल पहल कम ही दिखाई दी। उधर दिल्ली एनसीआर में कड़ाके की ठंड जारी है। पिछले कुछ दिनों की तरह मंगलवार को भी जोरदार ठंड है। हालांकि कोहरे का असर कुछ कम रहा। वहीं भारतीय मौसम विज्ञान विभाग का पूर्वानुमान है कि मंगलवार को दिन भर आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे। सुबह कोहरा रहा, लेकिन मंगलवार को अधिकतम तापमान 18 तो न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस रहा। वहीं भारत मौसम विज्ञान विभाग ने अगले दो दिनों के दौरान दिल्ली एनसीआर समेत इससे सटे हरियाणा और चंडीगढ़ के साथ उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और राजस्थान में कड़ाके की ठंड का अनुमान व्यक्त किया है। बावजूद इसके दिल्ली में मंगलवार से ठंड से राहत मिलनी शुरू हो जाएगी।